हलो दोस्तों आज हम फिर आपके लिए हाजिर हुए हैं एक बहुत ही प्यारा सा भारत महसो का वीडियो लेकर दोस्तों यहां पर देखिए बच्चों के लिए कितने प्यारे प्यारे से जूले लगे हुए हैं अगर आप अपने बच्चों को लेकर महसो आये होंगे तो आपक बने रहेगा वीडियो पसंद आती है तो लाइक करना शेयर करना चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आगन को भी प्रेस कर लेना आप देख सकते हैं कि आप थोड़ा सा यहां पर महुस्तो हलका हो रहा है कम लोग है क्योंकि यह बिल्कुल खतम होने वा होड़े हैं कुछ ऊट भी है यहां पर विजो खाली चल रहे हैं आप देख सकते हैं कि बहुत ज़्यादा नहीं है महस्तु में भीड़ना होने की वज़े से बच्चों ने खूब enjoy किया है, हम सभी लोगों ने खूब enjoy किया है, क्योंकि भीड बहुत ज्यादा नहीं है काफी ground हम लोगों को मिल गया है, तो हम लोगों ने खूब सारी photo भी किचाई थी खूब सारी selfie भी लिए हैं बहुत मज़ा आया, ये हम आकरी दिन गए थे जब तो वहाँ पे हमने देखा कि बहुत कम लोग हैं और ये जूले ऐसे ही चल रहे हैं रात का समय है हम रात में आई हुए है ये जो हम वीडियो सूट कर रहे हैं ये रात के 9 बजे का वीडियो है फ्रेंड्स 9 बजे के करीब हम आये हैं देख सकते हैं जूले पे कितने जादा लाइटे लगी हुए है और कितने चारो तरफ से जगमग जगमग हो रहा है बहुत सुन्दर दिखाई दे रहा है तो बच्चे इसमें डड़ते भी नहीं है ये बहुत ही नॉर्मल जूला है जो की चल रहा है और धीर धीरे ही चल रहा है यहाँ पर बच्चों के जो भी जूले हैं उनका टिकट 50 रुपय है और जो बड़े लोगों के लिए जूले हैं उनका टिकट 100 रुपय है तो ये जो जूला है हम आपको दिखा रहे हैं इसका टिकट 50 रुपय है और इसमें सब बच्चे ही जूल रहे हैं बड़े इसमें नहीं जूल रहे हैं तो बच्चे जूल रहे हैं और जो लोग वीडियो बना रहे हैं वीडियो भी बन रही है यहाँ पर फोटो सूट भी की जा रही है बहुत अच्छा लग रहा है क्योंकि भीड़ बिल्कुल नहीं है इसलिए आप अपने मन की फोटो भी खिचवा सकते हैं यहाँ पर अगर इस बार आप मिस कर चुके हैं तो अगली बार जरूर आईएगा कि महोसो बहुत अच्छा लगता है जब अरदस महोसो लगा हुआ था अब तो यह खतम हो चुका है अब नहीं लगा है और अभी हम आपको पूरा ग्राउंड दिखाएंगे यहाँ पर खाने पीने की दुकाने भी लगी हुई है आप लोग देख सकते हैं कि रात के समय कितना अच्छा लग रहा है बड़े जूले चल रहे हैं और पूरा मेला इस तरह का लगा हुआ है कि लगी नहीं रहा है कि यह महोस्तो है कि हम दिन में आए थे तो दिन में हमें यह कोई रौनक देखने को नहीं मिली है लेकिन रात में आये हैं तो यह बहुत अच्छा लग रहा ह जो जूले बड़े-बड़े से लगे हुए हैं इनमें इस टाइम भी लोग बैठे हुए हैं नौ-दस बज रहा है लेकिन लोग जूला जूल रहे हैं यहाँ पर खाने के भी स्टोर लगे हुए हैं जगा-जगा साकाहरी भोजन भी मिल रहा है और सभी फिरी होकर खुब जो जादा चोटे बच्चे हैं वह इसमें बैठते हैं तो ये देख सकते हैं आप लोग इस जूले में भी जम्प करने के लिए आ गये हैं तो यहां पर हर जगे का टिकट 50 रुपए है जो बड़े जूले हैं उनका टिकट 100 रुपए है तो यह आईसमान के लेवल के सारे जूले हैं जो हम आपको दिखा रहे हैं बिटिया ने बड़ा बाला जूला जूला था उसके वीडियो हम आपको नहीं दिखा पाएंगे क्योंकि हमने जूट नहीं किया था और यह देखिए यह हम दूर से बना रहे हैं यह जो लाइटे आपको दिखाई दे रहे हैं गोल गोल यह सारी लाइटे जूले पे लगी हुए हैं यह बड़े बड़े जूले हैं जो गोल गोल दिखाई दे रहे हैं आपको तो इतने बड़े बड़े जूले यहां पर लगे हुए हैं जिसे देखकर भी डर लग रहा है लेकिन इनकी लाइटे इतनी अच्छी लग रही है कि देखते देखते जी नहीं भर रहा है तो इस बार अगर आपने मिस कर दिया है तो अगली बार जरूर आईएगा और मेले का पूरा आनंद आप लोग भी उठाईएगा ये भारत महुस्तो है वैसे तो ये हर साल लगता है कोविट की वज़े से बीज में दो दिन साल नहीं लेकिन इस साल से इस्टा उनल सी की अगले साल भी ये लगे अपको य devoted हमारी वीडियो कैसे हड़ी आशा है कि आपको बहुत अच्छी यग पसंद आई होगी क्योंकि रात की समय जो हमने वीडियो बनाई है इसकी दो बात ही यलग है इससे पहले मैंने आपको दिन वीडियो दिया था जो इतनी मज़ेदार नहीं थी तो यह रात में हमने आपको कोई समान वगएरा नहीं दिखाया है यह देखिया हंटेड हाउस है जहां पर लोग जा रहे हैं इंजॉय करके मस्ति करके वापस आ रहे हैं तो बहुत अच्छा लग रहा है खूब इंजॉय कि जुआ इंज।